Amazon की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है रिटर्न की। जो कस्टमर पहली बार कोई चीज़ रिटर्न करवाते हैं, जैसे मान लो कि आज प्रोडक्ट आया है, उसको मैंने कल रिटर्न करवाना है, जो नहीं अच्छा निकलता है, खासकर इलेक्ट्रॉनिक चीज़ें होगी या कुछ और हो गया। अब होता क्या है, सबसे पहले तो आप यहाँ पे देखिए, जैसे मैंने ये चीज़ ऑर्डर की थी, ये आइटम ऑर्डर की तो अब देखिए मैं इसको रिटर्न करना चाहता हूँ, मुझे नहीं पसंद आया या कुछ निकलता है, टूटा हुआ निकलता है, या कुछ भी निकलता है, मैं इसको चाहता हूँ रिटर्न करना। बट अभी जहाँ से प्रॉब्लम ये आ रही है कि यहाँ पे मुझे replacement का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ना कि रिटर्न का। अगर मैं यहाँ पे इस पर क्लिक कर भी देता हूँ, करने के बाद यहाँ पे देखिए आगे ऑप्शन आ रहे हैं रिटर्न का, इसमें कोई ऑप्शन दिखाई नहीं दे रहा। जहाँ मिसिंग पार्ट है वो बताओ, रॉन्ग आइटम है वो बताओ, आइटम डिफेक्टिव है वो बताओ, प्रोडक्ट डैमेज हुआ है तो वो बताओ। इसमें रीज़न ही कोई ऐसा नहीं आ रहा जिसके बेस में मैं इसको रिटर्न कर सकूँ, वापस कर सकूँ। Amazon में आप कैसे कोई भी आइटम रिटर्न कर सकते हैं, replacement ऑप्शन के झंझट से कैसे बच सकते हैं, सबसे पहले आपको समझना होगा कि आपको क्या करना है। तो समझने से पहले आपको बता दूं कि पहली बार चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। और हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं। तो गाइज़, अगर आप Amazon से कोई भी चीज़ मंगवाना चाहते हैं, चाहे कुछ भी हो, तो अगर आप चाहते हैं कि Amazon पे आपको डिस्काउंट मिले, थोड़ी सी कैशबैक मिले, आप मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाइए, आपको वहाँ प्रोडक्ट का लिंक मिल जाएगा, आपको उस पर क्लिक करना है। उसके बाद जब आप जो भी चीज़ ऑर्डर करेंगे तो उसके 99% चांसेस हैं मे भी आपको डिस्काउंट मिल सकता है या फिर कैशबैक मिल सकती है। मैंने Tripod और माइक का लिंक दे रखा है, आप उस पर भी क्लिक कर लीजिए, तभी आप चाहे कोई और भी चीज़ मंगवाते हैं अभी आपके कैशबैक मिलने के चांसेस हो सकते हैं। तो गाइस, अब आपको करना क्या है, जैसे ही आपके सामने ये चीज़ आती है तो आप इसमें से कोई भी ऑप्शन चूज कर सकते हैं, चाहे आप यही कर लीजिए रॉन्ग आइटम वाज सेंट, तो आप यहाँ पे कर लीजिए, इसको कैमरे को ओपन कर लीजिए। जैसे आप कैमरे को ओपन करेंगे तो उसके बाद आपको फोटो क्लिक कर लेनी है, जहाँ पे आपको अपना रीज़न लिख देना है, कोई भी रीज़न लिख दीजिए। कंटिन्यू करने के बाद आपको replacement कंफर्म करने का ऑप्शन आएगा तो आपको कंफर्म कर देना है। एक्चुअली अब होता क्या है यहाँ पे समझिए, पहली बार कोई भी चीज़, कई बार कुछ आइटमें ऐसी होती हैं जिनको आपको replacement ही करना होता है, आपकी रिटर्न आइटम नहीं हो सकती है। अभी मैं Tripod का रिटर्न नहीं करना चाहता हूँ। जो चीज़ मैं रिटर्न करना चाहता था और जो चीज़ मैंने रिटर्न की है आफ्टर replacement के, वो चीज़ आपको बता देता हूँ। ये Tripod का ऑप्शन मैंने इसलिए खोला था क्योंकि यहाँ पे replacement का ऑप्शन आ रहा था, तो इसलिए आपको समझाने के लिए मैंने ये ओपन किया था। तो जो चीज़ मैंने रिटर्न करनी थी वो आगे बता देता हूँ। तो गाइस, ये थी मेरी सबसे बड़ी मुसीबत, इसको मैंने रिटर्न करना था बट नहीं हुआ। उसकी जगह जैसे उसमें replacement का ऑप्शन आ रहा था, सेम इसी में भी यही आ रहा था, लेकिन मैंने replacement करके फिर से इसको मंगवाया था क्योंकि मुझे replacement के बिना कोई भी ऑप्शन नहीं दिख रहा था, तो मुझे replacement ही करना पड़ा और मुझे आज ये रिसीव हो चुका है फिर से। और लेकिन यहाँ पर डिलीवर डेट वही बता रहा है जिस डेट को मुझे रिसीव हुआ है। अब देखिए, अब मैंने अपना replacement भी रिसीव कर लिया है, लेकिन अब नीचे देखिए रिटर्न का ऑप्शन अवेलेबल हो चुका है, रिटर्न का ऑप्शन खुल के आ चुका है। चौदह अक्टूबर तक ये वैलिड रहेगा। यहाँ पे देखिए रिटर्न आइटम पे क्लिक करता हूँ तो अब आसानी से रिटर्न आइटम हो जाएगी। यहाँ पे मैं रॉन्ग आइटम वाज सेंट पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे मैं रॉन्ग आइटम पे करता हूँ तो मैं कुछ फ़ोटो क्लिक कर लूँगा इसके।
तो गाइज़ मैंने इसकी फ़ोटो क्लिक करके अपलोड कर दी है। आपको प्लस वाले आइकन पे क्लिक करके फ़ोटो अपलोड कर देनी है। उसके बाद रीज़न लिख देना है, जो भी आपका रीज़न है। अगर आपको अच्छा नहीं लगा है तो यहाँ पे लिख लीजिए, जो भी आपको जिस आइटम के बारे में भी लिखना है तो वो यहाँ पे लिख लीजिए। उसके बाद सिंपल आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे ऑप्शन अब आ रहा है रिटर्न करने का। तो गाइस अब यहाँ पे आपको रिटर्न का ऑप्शन आ रहा है, लेकिन पहले नहीं आ रहा था। तो अब यहाँ पे मैं refund to your bank account में गया। आप जिसमें भी अपना रिफंड लेना चाहते हैं तो उस पर क्लिक कर लीजिए। मैं फ़िलहाल बैंक में इसका रिफंड लेना चाहता हूँ तो मैं इस पर बैंक पे क्लिक कर लूँगा, एग्री पे क्लिक कर लूँगा। अब ऑप्शन आ रहा है चूज़ बैंक अकाउंट, तो मैं यहाँ पे बैंक अकाउंट इस पर क्लिक करके तो अपना बैंक अकाउंट नंबर चूज कर लूँगा। तो मैंने ये सब कर दिया हुआ है। उसके बाद कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए नीचे आ चुका है कि आपका इतनी देर तक आपका इतने टाइम तक आपका जो है वो पार्सल रिटर्न हो जाएगा। यहाँ पे कंफर्म रिटर्न पे मैं क्लिक कर दूंगा, मेरे जो भी पैसे होंगे मेरे बैंक अकाउंट में आ जाएंगे रिफंड होके। तो यहाँ पे कंफर्म your return पे क्लिक कर देता हूँ। आप देख सकते हैं कि your order is confirm, मेरा ऑर्डर जो है वो रिटर्न के लिए कंफर्म हो चुका है। नीचे पिकअप डिटेल आ रही है, इनिशिएटेड डिटेल आ रही है। कल ये मेरा पार्सल जो है वो रिटर्न हो जाएगा और मेरे थोड़े टाइम के बाद पैसे रिटर्न हो जाएंगे। तो गाइज़ अगर आपको रिटर्न करवाने में कोई और प्रॉब्लम आती है तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, मैं आपको सोल्यूशन बता दूंगा, जहाँ पर उस पर कोई न्यू वीडियो अपलोड कर दूंगा। तो गाइज़ वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो सब्सक्राइब एंड लाइक कर दीजिए और बेल आइकन का बटन प्रेस कर दीजिए।